Hello guys, welcome to the daily market analysis video. मेरा नाम है अपूर्व। मैं मार्केट एनालिसिस कंटेंट बनाता हूँ दो लैंग्वेजेस में, इंग्लिश हिंदी दोनों की लिंक uh, मेरे open comment based Telegram channel पे मैं शेयर कर देता हूँ, जहाँ पे आपको दिखेगा Hindi video and English video. 7747 subscribers are there. हमारा टारगेट 7800 सब्सक्राइबर्स का है, बढ़ता जा रहा है day day by day and we are learning. Disclaimer एक दे देता हूँ मैं अपने वीडियोज़ में या फिर जो भी मैं शेयर करता हूँ, ideas, Excel sheets, data points, कुछ भी मैं शेयर करता हूँ उसमें कोई भी कॉल, टिप, सजेशन, एडवाइस नहीं होते। I do not give any calls, tips, advices और सजेशंस। अब बात करते हैं डेली अपडेट्स की पहले, ठीक है। तो जे एम ब्रेवरीज का ये अपडेट डाला था मैंने, आप लोग देख सकते हो। इंडियन ग्लाइकॉल के ऊपर एक बहुत ही ब्यूटीफुल सपोर्ट रेट आइडिया यहाँ पे मैंने डाला था डिस्कशन के लिए, जिसमें बहुत लोगों ने पार्ट लिया, अपने अपने रिव्यूज़ दिए, अपने अपने डिस्कशंस दिए। ये सब कहाँ हो रहा है? टेलीग्राम पे हो रहा है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगी। फिर मैंने एक शॉर्ट्स वीडियो डाला था, बहुत ही मोटिवेशनल और एक नॉलेजेबल वीडियो है, देखना ज़रूर, बहुत ही अच्छी चीज़ आपको उसमें से पता चलेगी। डेली अपडेट्स मैंने फिर डाला, फिर मैंने पीएनबी हाउसिंग का एक चार्ट भी डाला था और बहुत सारे अपडेट्स और भी थे। फाइनली मैंने एक nifty का अपडेट भी डाला था, उसमें मैंने लिखा था check my Excel sheet sheet two, ठीक है। पहले मैं सारे अपडेट्स बता देता हूँ इस वीडियो में आप लोगों को, फिर हम स्टॉक एनालिसिस पे चलते हैं। तो अपडेट पिछले वीडियोज़ पे जो बात हुई, ठीक है, तो कुछ इस तरीके से आपको एक्सेल शीट दिखाई देगी। ये एक्सेल शीट कहाँ मिलेगी? टेलीग्राम पे मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दी हुई है टेलीग्राम की, ठीक है। डेली अपडेट्स के नाम से ये शीट है जिस पे साफ साफ लिखा हुआ है do not copy paste anything. ये कॉल्स और टिप्स के लिए नहीं है, बट आपके खुद के बैक टेस्टेड डेटा के लिए है कि आप खुद का कुछ क्रिएट कर सको, ठीक है। यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि बीएसई जो स्टॉक हम लोगों ने एनालाइज करा था वो कितना परसेंट मूव करा, ठीक है, एंड जो भी मेरा पोटेंशियल टारगेट था वो रीच हुआ कब, इसका एनालिसिस अराउंड किस तारीख को हुआ था, वो स्टॉक कौन सा था, कितना मूवमेंट आया, कौन सा टाइम फ्रेम था, ब्रेकआउट था कि सपोर्ट बेस्ड ट्रेड थी, और लर्निंग क्या मिली उससे। तो फिलहाल तो हमें इतनी कुछ खास लर्निंग मिली नहीं है, क्योंकि लर्निंग देखो जो मूवमेंट ट्रेड्स होती हैं उससे मुझे अभी फ़िलहाल कोई लर्निंग नहीं मिलेगी, क्योंकि मुझे पता है कि किस तरीके के मूवमेंट्स आ सकते हैं, नहीं आ सकते हैं। मुझे अपने फेलियर से ज़्यादा लर्निंग मिलती है इस समय, ठीक है। बट हाँ, आप लोग एक ऐसे स्टेज पे भी हो सकते हो जहाँ से आपको लर्निंग दोनों चीज़ों से ज़्यादा मिले, ठीक है। अभी मैं दूसरी चीज़ों पे भी काम कर रहा हूँ तो फिर उससे भी मुझे लर्निंग मिलती है। तो मैं अपनी लर्निंग अपने हिसाब से लिख रहा हूँ, आप लोग अपने हिसाब से लिख सकते हो, ठीक है। शीट टू में क्या बात करनी थी? शीट टू में हमें ये बात करनी थी कि ये जो आइडिया है इसको मैं कर देता हूँ ग्रीन, ठीक है। ये हो गया है भाई एक्टिव, एक्टिवेट हो चुकी है, ठीक है। और यहाँ पे इसको मैं चेंज कर दूंगा, लकी गैप अप यहाँ पे लिखा हुआ है। देखो ग्रीन जो मैंने कर दिए हैं उनमें डन एंड डस्टेड हो गया है। G M breweries thirteen percent done and dusted. आज फॉल आया बट अपना तो हो गया ना। देखो अपना ट्रेड, अपना आइडिया जो था वो पूरा कम्प्लीटली हो गया। देखो अपना यहाँ से काउंटर ट्रेंड लाइन थ्रो करी थी, ब्रेकआउट हुआ, वहाँ पर पहुँच गया, डन एंड डस्टेड। फिर उसके बाद हमें नहीं सोचना है कि यहाँ बैठना है, नहीं बैठना है, क्या करना है और ऐड करना है, नहीं नहीं नहीं, एग्जिट डन।
ठीक है, मेरा तो हो गया। तो इस तरीके से मैंने अपडेट कर दिया कि भाई मैं निकल गया, मेरा हो गया। अब बाकी ट्रेड्स में, कुछ ट्रेड्स में मैं होऊंगा, बाकी ट्रेड्स में नहीं होऊंगा, वो मैं नहीं बताऊंगा आप लोगों को फिर, क्योंकि आप लोग कॉपी पेस्ट कर लोगे उस चीज़ को, राइट। और वो सही चीज़ भी नहीं है गाइस, राइट। सो इसीलिए बहुत सारे स्टॉक्स जो एनालाइज मैं करता हूँ, मैं सबका अपडेट यहाँ पे देता हूँ, जिससे आप लोगों की हेल्प हो, ना कि आप लोग कॉल और टिप्स के सिस्टम में फंसो। swing trading करो, फ्यूचर्स ऑप्शंस या फिर कह सकते हो इंट्राडे बंद कर दो करना, ठीक है, अगर हो सके तो। एंड swing trading पे फोकस करो, लर्न करो, स्लो एंड स्टडी मार्केट में पैसे बनाने आ, के माइंडसेट से एंटर करो, ना कि आज ही सौ परसेंट निकालना है, ठीक है। इसीलिए मेरी जितनी भी पोस्ट होती हैं सब रिवॉल्व अराउंड करती हैं कि कैसे swing trading is the best form of trading to kick start your journey in trading world, ठीक है। And it is peaceful, it is better, ठीक है। एंड पैसे भी काफ़ी अच्छे तरीके से मैनेज आउट होते हैं, सीखने को मिलता है बहुत कुछ। तो यहाँ पे ये सारा अपडेट है, मैंने आपको दे दिया फटाफट से, कितनी देर का, चार मिनट का तो ये अपडेट हो गया। अब बात करते हैं स्टॉक की। तो उज्जीवन स्मॉल फाइनेंस बैंक, वैसे तो पीएनबी भी था मेरे लिस्ट पे, बट देखो मैं एक और चीज़ बता देता हूँ कि पीएनबी मैं क्यों नहीं एनालाइज कर रहा आज। देखो पीएनबी लिस्ट पे था मेरे, काउंटर ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट आया था, बट मुझे ये नहीं पसंद। देखो वॉल्यूम्स भी अच्छे हैं, हाई वॉल्यूम्स, कंसोलिडेशन में वॉल्यूम डिक्रीज हुए, और जब प्राइस ने मदर कैंडल के ऊपर निकला तो उसने फिर से अच्छा मूवमेंट दिया। बट यार लास्ट में जो ये हुआ ना, देखो इस जगह तक सब कुछ चीज़ें सही थी, बट दो तीन बजे के बाद जो प्राइस एक्शन है वो इस तरीके से अगर आता है ना तो मैं स्किप कर देता हूँ। फिर अगर दो तीन बजे के बाद, दो तीन बजे के अराउंड प्राइस एक्शन इस तरीके से आता ना कि हाई ब्रेक कर देता या हाई के आसपास ट्रेड करता, तो वैल्यू दिखती है कि अगले कुछ दिन तक ये वैल्यू प्रोवाइड कर सकता है, मोमेंटम डायरेक्शन प्रोवाइड कर सकता है। बीइंग अ डायरेक्शनल ट्रेडर मुझे कुछ चीज़ें पता है इस तरीके की, मैं एक्सपीरियंस कर चुका हूँ, ठीक है। ये यहाँ पे कंसोलिडेट भी कर सकता है, ऊपर जा सकता है। देखो फिफ्टी फिफ्टी तो हर चीज़ होती है, I don't know, ठीक है, कि जाएगा कि नहीं, किसी भी चीज़ से श्योरिटी मुझे थोड़ी ना मुझे थोड़ी ना बताया उसने आके कि ये जाएगा ही ऊपर, बट ये कैंडल मुझे पसंद नहीं है, so I am not going to analyse this stock. But yes, radar पे रख सकते हो, जर्नल कर सकते हो अपना ट्रेड आइडिया इस पर। अब बात करते हैं उज्जीवन की। क्यों बात कर रहा हूँ, देख सकते हो आप खुद, कैंडल क्लोज अच्छी हुई है। सो, एक ब्रॉडनिंग पैटर्न क्रिएट हो रहा है, काउंटर ट्रेंड लाइन थ्रो करी है दो, एक हिडन लाइन भी थ्रो करी है यहाँ से। हिडन लाइन मतलब कि एक ऐसी लाइन जो कि क्या पता रेजिस्टेंस दे रही हो, बट इतना कुछ देखो हिडन लाइन और ब्रेकआउट जो काउंटर ट्रेंड लाइन है उसके बीच में ज़्यादा डिफरेंस नहीं है, ठीक है। तो हम दोनों को आ, मान सकते हैं कि एक जोन है, ठीक है, एक trend counter trend line zone था ये, रेजिस्टेंस जोन जिसके ऊपर अब ट्रेड कर रहा है स्टॉक विद गुड वॉल्यूम्स। अभी सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम आया है इस दिन के बाद से, इस सेलिंग डे के बाद से, और ये जो डबल बॉटम है उसका भी ब्रेकआउट हो रखा है। और यहाँ पे लिक्विडिटी के बेसिस पे अगर देखें तो जब ये ब्रेक हुई तब सबसे ज़्यादा लिक्विडिटी आई है मार्केट में, ठीक है, जब ये काउंटर ट्रेंड लाइन और हिडन लाइन साथ में ये ब्रीच आउट हुई है प्रॉपरली।
गुड मारूबोजू कैंडल है, ठीक है। रिस्क फाइव परसेंट तक एंड रिवॉर्ड्स टेन परसेंट तक आ रहा है ना, वन इस टू टू बन के, तो one is to two risk reward जब भी क्रिएट होता है तो गुड ट्रेड आइडिया। अब ये टारगेट और स्टॉप लॉस नहीं है, इसको टारगेट और स्टॉप लॉस मत मानना कि यार अपूर्व ने तो पाँच परसेंट बोला है दस परसेंट, नहीं, मैंने कुछ नहीं बोला है, ठीक है। ये कंप्लीटली आपकी खुद की थिंकिंग होनी चाहिए, खुद समझो कि क्या रिस्क क्या रिवॉर्ड है, क्या ट्रेड एक्टिव भी है आपके हिसाब से, आपको क्या लगता है। सो, मेरे हिसाब से ये ट्रेड आइडिया है, काउंटर ट्रेंड लाइन का breakout trade idea on daily time frame, double bottom भी बना है, लिक्विडिटी भी है, आ, मतलब वॉल्यूम्स इंक्रीज हुए हैं और ब्रॉडनिंग पैटर्न इन ओवरऑल बना है create. Risk reward is good at this area, जिससे कि अपने ब्रॉडनिंग पैटर्न के टॉप तक पहुंचे, वो रिस्क रिवॉर्ड की बात कर रहा हूँ। तो ये एक अच्छा ट्रेड आइडिया मेरे हिसाब से निकल के आ रहा है। इसके ऊपर डिस्कशंस आप लोगों का काम है करना, कहाँ पे, टेलीग्राम पे, ठीक है। और मैं देखता हूँ कि यार बहुत लोग जो पूरा वीडियो देखते हैं या फिर वीडियो पूरा देख या फिर मेरा वीडियो देख भी रहे हैं, वो लोग सब्सक्राइब नहीं करते चैनल को, and we are going to hit six thousand subscribers soon. So I hope कि सब लोग मिलके they will hit the subscribe button and we will reach six thousand subscribers soon, because this will not only motivate me to make more and more better quality videos, but मैं और ज़्यादा मेहनत करूँगा। जैसे अभी एक्सेल शीट बनाने में बहुत मेहनत लग रही है, but still I am doing it for you guys, because इससे क्या होता है, प्रोडक्टिविटी सिर्फ आप ही की नहीं होगी, मेरी भी होगी। मुझे ये पता चलेगा यार कि मैं जो डेटा प्रो जिसके ऊपर डिस्कशन कर रहा हूँ उसकी वैलिडिटी क्या है। तो अभी तो यार देखो सब सही चल रहा है, बढ़िया चल रहा है, बट हाँ रेड डेज भी आएंगे, ग्रीन डेज भी आएंगे। सो एक जर्नी क्रिएट होना चालू होगी। सो आई थिंक कि आप लोग इस जर्नी में मेरे साथ दोगे एंड सिक्स थाउजेंड मेंबर्स जल्दी होंगे हम लोग। Okay, thanks a lot for watching this video. Excel sheet मैं टेलीग्राम पे ही प्रोवाइड कर दूंगा। बहुत लोग मुझे आइडियाज़ दे रहे थे एक्सेल शीट का कि गूगल शीट्स कर लो या फिर गूगल ड्राइव पे अपलोड कर दो, वो सब मुझे पता है। And thanks a lot for telling me these ideas, thanks a lot इतनी सपोर्टिव कम्युनिटी होने के लिए गाइज। एंड uh, मैं प्रेफर करूँगा डेली एक्सेल फाइल डालने का, क्योंकि मैं इस तरीके से बिकॉज अपडेट करके फिर प्रॉपरली डालना इस तरीके से और फिर लिखना इस कि एग्जैक्टली क्या अपडेट हुआ है, मुझे लगता है कि वो एक ज़्यादा इम्पैक्टफुल चीज़ रहेगी रादर देन जस्ट काम बस कर दिया। मैं करने के लिए नहीं है ये चीज़ स्टार्ट नहीं करी है कि बस कर दिया, ठीक है, इससे इम्पैक्ट हो कम्युनिटी पे इसलिए स्टार्ट करी है। Thanks a lot for watching the video. कल मिलते हैं नई वीडियो में।